सो दोस्तों, ये हमारे पास hikvision का 32 चैनल का nvr है और प्रॉपर हमारे कैमरे लग चुके हैं और हमको इसकी अनबॉक्सिंग करना है, पूरा सेटअप करके हम देखने वाले हैं। तो आप वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। तो सबसे पहले हम करेंगे अनबॉक्सिंग। तो ये निकालेंगे स्टिकर और यहाँ से है लॉक, यहाँ से भी है लॉक, और इसको हम कर लेंगे ओपन। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारा जो है nvr दिख गया है और आप यहाँ देखेंगे एसेसरीज है। तो सबसे पहले तो हम nvr को कर लेंगे बाहर, उसके बाद हम देखेंगे एसेसरीज में क्या है। ये है आपका मैनुअल और ये है एसेसरीज बॉक्स। तो इस बॉक्स को साइड में कर दे रहे हैं और हम आ जाते हैं एसेसरीज बॉक्स में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले तो आप पावर कॉर्ड देखेंगे। पावर लगाने के लिए nvr को ये एडाप्टर है जो कनेक्ट होगा इस पावर कॉर्ड से, और ये हार्ड डिस्क को कनेक्ट करने के लिए डबल साटा ये nvr है, तो दो SATA cable plus power cable दी गई है। ये हार्ड डिस्क को टाइट करने के लिए पेचेस दिए गए हैं। ये है आपको PUE से कनेक्ट करने के लिए एक लाइन केबल दिया गया है और ये है माउस। फ्रंट लुक आपको कुछ ऐसा दिखेगा, यहाँ पे बल्ब जलेगा। ये हार्ड डिस्क की LED का है असेंबल और ये है नेटवर्क का। यहाँ से ऑन ऑफ ये सेंसर है, आपको दिख जाएगा। और यहाँ पे एक USB दिया गया है। और अगर हम बैक साइड देखेंगे तो एक लाइन जैक दिया गया है, audio in audio out, HDMI, VGA, और ये अलार्म को कनेक्ट करने के लिए आपको पोर्ट दिख जाएंगे USB, साथ में आपको दिख जा रहा है ये 12 वोल्ट DC connect करने के लिए, और ये आपको मिल जा रहा है ऑन ऑफ स्विच। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेटअप। दोस्तों हम सेटअप के पास आ गए हैं, पावर हमने कनेक्ट कर दिया है और स्क्रीन में भी पावर आ रहा है। और ये जो है PUE से अपलिंग आई हुई है और ये हम इसको कनेक्ट करेंगे यहाँ पर। ये हो गया है ऑन, यहाँ से ऑन था पहले से, ठीक है। और हम जो इसको कनेक्ट करेंगे डिस्प्ले के लिए तो हम VGA cable का यूज करेंगे, आप HDMI cable का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हम VGA cable लगा देंगे, सॉरी। तो यहाँ VGA cable हमारा हो गया है कनेक्ट और इसको हम स्क्रीन को कर दे रहे हैं क्लीन। अब तो यहाँ पे आप देखेंगे डिस्प्ले हमारा आने लगा है और हम माउस को कनेक्ट करेंगे तो फ्रंट का लुक आपको कुछ ऐसा दिखेगा। और हम आ जाते हैं अपनी स्क्रीन पे। तो यहाँ पे स्क्रीन पे आ चुके हैं। लैंग्वेज में आपको इंग्लिश दिख जाएगा, तो हम इंग्लिश सिलेक्टेड है। उसके बाद हम कराएंगे अप्लाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेट the resolution 1920x1080 हमने कहा यस, इसको टिक कर लेंगे और यहाँ पे कर लेंगे हाँ, सॉरी यस। तो यहाँ पे फिर हम कर देंगे ओके। अब यहाँ पे हमें नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन मिल जा रहा है, तो यहाँ पे हम नया पासवर्ड बनाएंगे। जो आप पासवर्ड बनाते हैं वो पासवर्ड आप बनाइए, कंफर्म करेंगे यहाँ पे पासवर्ड।
उसके बाद यहाँ पे हिंट भी आप डाल सकते हैं, तो यहाँ पे हिंट हमने डाल दिया है। और यहाँ पे आप एक्टिवेशन कैमरा पासवर्ड डाल सकते हैं। अगर आप ये टिक हटा देंगे तो जो पासवर्ड यहाँ पे डाल देंगे और कैमरा जब एक्टिवेट करेंगे तो उसका वही पासवर्ड बन जाएगा। तो हम ये टिक कर देंगे, जब आप एक्टिवेट करेंगे जो nvr का पासवर्ड होगा वही पासवर्ड ये ले लेगा। फिर हम यहाँ पे एक्टिव पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे पैटर्न का ऑप्शन आ रहा, तो यहाँ पे हम पैटर्न बना ले रहे हैं, फिर से यहाँ पे बना ले रहे हैं पैटर्न do not. उसके बाद फिर यहाँ पे आपको डेट का आपको सेटिंग मिलेगा, यहाँ से आप डेट टाइम सही करेंगे। तो यहाँ पे डेट और टाइम हम सही कर दे रहे हैं। सबसे पहले तो टाइम जोन सेलेक्ट करेंगे, ये है हमारा टाइम जोन, इंडिया में है हम। और यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक डेट सही हो गई है और टाइम भी आप यहाँ पे चेक कर लेंगे प्रॉपर, यहाँ पे हमने करेक्ट कर दिया। उसके बाद करेंगे नेक्स्ट। तो यहाँ पे ये बाय डिफ़ॉल्ट ये DHCP mode में रहता है, तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे। और आप अगर इंटरनेट आपका लगा हुआ है तो यहाँ पर आप IP उसी सीरीज में असाइन कर देंगे। तो हमारा इंटरनेट लगा हुआ है जो चल रहा है 100 की सीरीज में, तो यहाँ पे 100 कर दे रहे हैं और 168 लास्ट में रहने देंगे। और यहाँ पे हम IP डाल दे रहे हैं डिफॉल्ट गेटवे 168, सॉरी यहाँ पे 168, उसके बाद 100। अगर 100 की सीरीज में है तो गेटवे 100.1 होगा। तो यहाँ पे हो गया है। और ये जो डिफ़ॉल्ट DNS वगैरह पड़ा हुआ है इसको पड़ा रहने देंगे। फिर हम नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ पे हार्ड डिस्क अभी मैंने इंस्टॉल नहीं किया है, अभी हार्ड डिस्क प्रोवाइड नहीं की गई है। तो यहाँ पे अगर हार्ड डिस्क प्रोवाइड की जाती तो यहाँ पे हार्ड डिस्क होती और इसको सिलेक्ट करके इनिट पे क्लिक करके मतलब फॉर्मेट कर देते। फिर हम करेंगे नेक्स्ट। तो यहाँ पे अगर केबल लगा होता तो यहाँ पे आपको कैमरे दिख जाते। केबल अभी मैंने नहीं कनेक्ट किया है, केबल हम कनेक्ट कर दे रहे हैं अभी। तो आप देख सकते हैं केबल हमने कर दिया है कनेक्ट। और अगर हम यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे कैमरे अगर प्रॉपर कनेक्ट होंगे तो कैमरे यहाँ पे आ जाएंगे। देख सकते हैं आप कैमरे यहाँ पे आ गए हैं, देखो इतने कैमरे आ रहे हैं टोटल कैमरे। तो अब हमें पहले तो नेक्स्ट करना है, अभी ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हम कर ले रहे हैं नेक्स्ट। यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज का ऑप्शन है, आप यहाँ पे इनेबल करेंगे तो ऑनलाइन हो जाएगा। फिर हम करेंगे फिनिश। तो हमारा जो स्टार्टअप विजार्ड है कंप्लीट हो चुका है। और हम यहाँ पे इसका जो विंडो देखेंगे कितने डाइवर्जेंस 6, तो ये देखिए 32 चैनल का हमारा nvr है। अब हमको ऐड करने हैं आईपी कैमरे। तो आईपी कैमरे ऐड करने के लिए राइट क्लिक करेंगे, मेन मेन्यू में जाएंगे।
उसके बाद हम यहाँ पे जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन में। कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद देखिए कैमरा वाला ऑप्शन आपको दिख जाएगा, इस पे जाएंगे तो यहाँ देखो कैमरे हमारे आ रहे हैं और ये hikvision के सारे कैमरे हैं। तो जब तक ये डमरू नहीं हटेगा तब तक हम सिलेक्ट नहीं करेंगे। तो डमरू हट गया है तो हम कैमरे को सिलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे कैमरे आए हैं। तो हम यहाँ पर 12, नीचे भी कैमरे कुछ हैं, 64 वाले कैमरे हम कनेक्ट करेंगे। तो 1.64 इन कैमरे को हम कर लेंगे सेलेक्ट। 3 कैमरे यहाँ हमें मिल गए, 4 मिल गए, 5 6 7 8 9 10 11 12 13। फिर से एक देख लेंगे, 1 2 3 4 5। यहाँ पे आपको 12 कैमरे यहाँ मिल जा रहे हैं, 13 14 15, 15 कैमरे हमारे सेलेक्ट हो चुके हैं। अब इनको सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एक्टिवेट पे। तो एक्टिवेट पे हम जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ रहा है, यूज the default password. तो यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। तो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड में आपका जो रेडियस वाला होगा वही पासवर्ड चला जाएगा। तो यहाँ पर हम ओके करेंगे। यहाँ पे जो सेम पासवर्ड रहेगा तो सेम पासवर्ड से ये ऑप्शन है, अच्छा है कि आपको आईपी ऑटोमेटिक चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब कैमरे को हम करेंगे सेलेक्ट, जैसे कि 164 164 हम सेलेक्ट करेंगे, 1 2 3। कैमरे हमारे एक्टिवेट हो चुके हैं। 4 5 6 7 8 9 10 11 12, राइट। और 3 कैमरे, अभी ये कैमरा एक्टिवेट नहीं हुआ है, इसको सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और हम ऐड पे क्लिक कर लेंगे। तो ये जो nvr है ऑटोमेटिक आईपी चेंज कर देगा। देखिए ऑटोमेटिक आईपी चेंज करके ये कनेक्ट कर दे रहा है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कैमरे कनेक्ट हो जाएंगे। अगर इसका पासवर्ड अगर हमें शो कराना है तो यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे जो मैंने पासवर्ड बनाया था फर्स्ट टाइम वो डालेंगे, सॉरी, और यहाँ पे हम ओके करेंगे तो आप देखेंगे तो पासवर्ड यहाँ पे देखिए, जो पासवर्ड हमारा nvr का है वही पासवर्ड हमारा कैमरे का हो चुका है। ओके, तो अब हमें देखना है कितने कैमरे हमारे कनेक्ट हुए हैं, 14। ये कैमरा ये शायद छूट गया था, इसको हम सिलेक्ट करेंगे, फिर से इसको हम एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे, इसको हम टिक कर लेंगे, फिर कर लेंगे ओके।
ओके, उसके बाद अब ये देखिए ये भी एक्टिवेट हो गया, डमरू हट जाए तो डमरू हट गया है। इसको हम करेंगे सिलेक्ट और इसको कर लेंगे ऐड पे क्लिक। तो ये जो है नीचे इस कैमरे को आप देख सकते हैं, ऑटोमेटिक ये आ जाएगा। अभी आया नहीं I think, एक सेकेंड, ये देखिए 15 आ गया, आईपी चेंज हो गई, 12 हो गई, राइट। और अब हम जाएंगे लाइव व्यू में, इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए आप कैमरे यहाँ पे देख सकते हैं। सो गाइस हमारे कैमरे सारे चल चुके हैं। I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।